राश्टारी दहरदुन के बीचो बेच इससे सिरेंजनपूर में एक पत्रकार को कुछ लोगों ने घर में घुसकर ही पत्रकार वो उसके परिवार पर जानलेवा हमला किया है पत्रकार भान उपाध्या ने आरुप लगाया कि उनके ही कुछ पड़ोसी जो की सरकारी भूमी पर अतिक्रमन किये हुए हैं दिवाली के दिन हुए कुछ लोगों को लेकर उनके घर में गुसे और उनकी वा उनकी पत्नी और बुजर्ग माता से मारपीट की जिससे उनके परिवार के सबी सदिस्से काफी चोटिल हुए उन्होंने आरुप लगाया कि जब उन्होंने मदद के लिया अपतकाली नंबर पर कॉल कर पुलिस से मदद लेनी चाही तो पहले तो उनकी कॉल को नहीं उठाया गया तद पर शात उन्होंने एक स्थानिय दरुगा को कॉल कर जानकारी दी उन्होंने ՘र पर होने की बात कह कर फोन काट दिया इसके बार जब उन्होंने घायल अवस्ता में किसी तरह पडुसें की मदद से पुलिस को जानकारी दी जिसके बार पुलिस उनके घर पहुँची और उनका मैडिकल कराने के बाद पीडित ने थाने में तहरीर दी पीडित का आरूप है कि इससे पहले भी उप्लोगों द्वारा उन्हें कई बार जान से मारने की धंकी दी गई है जिसकी वह पहले भी शुकायत कर चुके हैं वही मामले को लेकर थाना पटेलनगर पुलिस ने बताया कि मामले की अभी जांच की जा रही है साथ ही सेसी टीवी फुटेज आदी की भी जांच की जा रही है उन्होंने कहा कि जो भी मामले में दोशी पाये जाएगा उसके खिलाफ कारवाही की जाएगी थीन दोग है कि दो दोग है बहू को मार दिया गलेगा तोड़ दिया मुंगा सूर्टर इको पूरे अंग में दरद है बात मारी खेक दिया और और अरद भी थी वॉर्द भी था रहता पुरा अंदर शब दूढ रहा है हमारे फुरासी जो है वह हमारे गेट के आगे पटाका पूर्ड़े थे इन्होंने सड़क पर अतिकरमण कर रखा है और जिसके कारण जो है हमको फिट नहीं को मेरे हजबन जो है काम में लगी मैं कलोनी वान्यों के साथ तो इन्होंने कि हमा कि अधिकरमण को और उनको हाट की प्रॉब्लम में बहुत सारी प्रॉब्लम से ऐसे दो की हो लाए लेकिन पूस्त ने मुझे गाने को लोज दिया मुझे परसान किया और उटा सीटा बुला इसको पीचा भी और सारे जोतिकरमणाकारी है सब जरके अंदर बुजे इन्हों मेरी दम तक घुठने लगया था इतना मुझे मतलब मारा है मेरी पेट में लात मारी मेरी साज मेरे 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 को मारा सबने मारा मुझे मारने में तो तीन-चार लोग थे इनको मारने में तीन-चार लोग थे इनको मारने में तीन-चार लोग थे मारे साज जी को मारके गए और मेरे बच्चों को धक्का देगा और मार गए जान लेनी की कोशिस करी, जान लेवा हमला हुआ है हमारे परिवार पर पुलिस में कंप्लीन करी मैंने और हमने ही मेरे हजबने कंप्लीन करी मैंने खुद असेस्ट पे ऑफिस फोन गिया है और वहां किसी ने स्ट्रीट ने कि प्रविश में और उसके बाद फिर पुलिस आई है मेरे पार्जमिन की कम्क्रीन में और उसके बाद उन्होंने जो है मारा मेडिकल कर आया कम से कम छह साथ आठ लोग थे गें अपनो दस लोग होगे बाद आई कि अपने मेरे और आध को में कि ना वह नौन दो खेचान से कोकी को स्केष्ण में नियुककि छेड़बूम आधकी देटे हैं तो मेने जोन मेरे 2 वी आमड़ी Director मेरे मेरे बच्चों को भी झोड़ा मेरे इस तो भी मेरे नैसी यहाँ पत्नी जिसको मैने देशारे जो यहां आई उस लड़की इन्हों उसके साध्र रोज आए दिने कि अपने को बचाइव समस्थी थी लेकिन बहुत तो कि मैं मैं एक पत्रकार हो ते अपनी मा को पिटने से नहीं बचा पाई है तो पत्नी को बचानी पाई प्धूर्ण बचानी है तो अब अब चाप्पल दिखार है चनलमोहन पोखर-याग है भाजपा का तठाकाती नेता है जाओ, मैं उसों भाजपाई नहीं मानता, वो लेकिन फुद को भाजपाई मानके चला था, गाड़ी में अपने बंडल मंत्री का वो लेकि चला है, धोंस दिखाता है, जहां भी जाता है, वहां कहता है, अरे कौन भाजपाई नहीं हो सकता, मेरी यह राय है, तो मुख्यमंत् मैं कलवनी में कैसे जाओ, मैं सुझती थी, मैं मेरा बेटा बड़ा पत्रगार है, मुख्यमंत्री कबर करता है, मेरे साथ सेफ महसूस कर रही थी, मेरे से बड़े तो थीन भाई हो रहे हैं, मैंने कहा भी ताईजा तू, तू अल्वानी मेरा, तेरा लों मिसी, वहां से घर आए, तू देखा कि हमारे गेट में ये फ्रेंबल नफंत्र का किराइदार जो है नसे है, वहां पठागाट आएपोर आता, तो उससे इतना ही हमने रिक्वेस्ट करें, भाई आप अपने उसमें अपने इलाके में अधर को अंदर रो खलो, मेरी मार को जाए सांस की प्रॉ और जो सड़क चंग प्रेंबला पंतने और चंग फर्यान ने मेरे घर के बाद जो उनका घर लगावाया, वहां बंद कर रखिया, वह सड़क निया, उसके लिए जब सीटिंग में से डिक्रेर हो गया, आदेश हो गया तोड़ने का, आने सो नंबर में फॉन किया, तो फॉ मेरे घर में ये लोग घुश रहे हैं और मारने के लिए और धंका रहे हैं बहार से, तुम पुलिस बेज़ दो जड़ा कैसे भी, बुला नहीं आप सो नंबर में फॉन करो, मैंने का प्यों सो नंबर में फॉन नहीं उठ रहाया, तो चो कि चले जाओ, मैंने का ये मार में इतना बता रहा हैं कि उस दरोगा का भी नाम नहीं ले रहा है, मेरे पाँ उसकी ऑडियो रिकॉर्ड है, अगर जड़त पड़ी तो मैं उसको भी दूंगा कल के दिन, रोस में लोगों को पॉन किया, हमें जब इनोंने पीड दिया था तो उसके बाद फिर तब जा कि प लाई, तो उनने फिर मुझे, हम लोग सब गाड़ी में गए, रहा हमें बार अगजे के बाद, महां तहरीर दी, तहरीर देने में भी उस समय मैं आखी नी कुल ली थी मिली, मैंने इतना ही निखा कि जान ले वहा हमला, घर में, यह रोज आई दिन हमें धंकाते थे, इनके हमारी कमसियों दस-पंदर तहवीर है, पहले से मेरे का पड़ी हुए, क्योंकि यह रोज कहते थे, हम तुम जान से मार देंगे, यहां से निकल लो, यहां से निकल लो तुम लो अपना हलवानी चले जाओ, तो यह बताओ, मैं यह पूछना चाहता हूँ, क्या मैं पाकिस्त